तो बच्चों, आइए बढ़ते हैं एक नए टॉपिक की ओर, जो है कलर कोडिंग ऑफ Resistors. आगे आप देखेंगे कि हमारे पास स्पेशल टाइप के Resistors होते हैं। वैसे तो बच्चों हर कंडक्टिंग मटेरियल कुछ रेजिस्टेंस ऑफर करता है, लेकिन हमारे स्पेसिफिक नीड के हिसाब से, कुछ पर्टिकुलर ज़रूरतों के हिसाब से हमें जिस सिचुएशन में जितने अमाउंट का रेजिस्टेंस चाहिए उस हिसाब से हमें अपने मटेरियल को कस्टमाइज़ करना होता है। उसी कस्टमाइजेशन के थॉट पर बेस्ड ये हमारे स्पेशली डिज़ाइन Resistors होते हैं जिनमें कलर कोडिंग पड़ी होती है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये चार Resistors शेप में सिलेंड्रिकल होते हैं, साथ ही साथ इनमें चार स्ट्रिप्स पड़ी हैं अलग-अलग कलर्स की। अगर आप ध्यान से देखें सभी में अलग-अलग पैरेलल कलर की स्ट्रिप्स पड़ी हुई हैं और इन सब का कुछ इम्पोर्टेंस होता है। ये कलर स्ट्रिप्स ही डिसाइड करती हैं कि आपके रजिस्टर का रेजिस्टेंस कितना होगा। तो बच्चों आइए नज़र डालते हैं कि एक कंडक्टर में ये जो चार कलर की स्ट्रिप्स पड़ी होती हैं इनका क्या मतलब होता है और हर एक कलर स्ट्रिप किस वैल्यू को रिप्रेजेंट करती है। क्योंकि मैंने आपको बताया है कि कलर्स की ये जो स्ट्रिप्स पड़ी होती हैं कंडक्टर पे, यही हमारे कंडक्टर के रेजिस्टेंस को डिफाइन करती हैं, उनकी वैल्यू को बताती हैं। आपकी स्क्रीन पर जो कंडक्टर दिया हुआ है इसमें हमने चार पैरेलल स्ट्रिप्स ड्रॉ करी हैं। जो फर्स्ट स्ट्रिप होती है बच्चों वो हमारे रजिस्टर का फर्स्ट डिजिट शो करती हैं। एक्चुअली में वो तो वैल्यू शो नहीं करती, हमने अलग-अलग कलर्स को अलग-अलग वैल्यूज़ असाइन कर रखी हैं। वो कोडिंग टेबल मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। तो जो भी कलर की स्ट्रिप पड़ी होती है हर एक कलर एक कोड को रिप्रेजेंट करता है और हम जो सक्सीडिंग स्ट्रिप्स होती हैं उसी हिसाब से हम अपनी वैल्यूज़ को भी लिखते हैं। यानी कि जो फर्स्ट स्ट्रिप ऑरेंज कलर की आपको अपने स्क्रीन पर दिख रही है यह हमारे रजिस्टर के फर्स्ट डिजिट को एक्सप्लेन करेगी। जो सेकेंड स्ट्रिप है वो हमें सेकेंड डिजिट देगी और जो थर्ड स्ट्रिप है वो हमें मल्टीप्लायर की वैल्यू देगी और फोर्थ स्ट्रिप हमें उसका टॉलरेंस बताएगी। टॉलरेंस मतलब कि हम एक उसका पॉसिबल वेरिएशन प्रेडिक्ट करते हैं कि जो भी आपके रेजिस्टेंस की वैल्यू आती है उसमें कितने परसेंट का वेरिएशन होगा।
चलिए देखते हैं कि कौन सा कलर आखिर किस वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है। तो बच्चों, ये रहा टेबल आपकी स्क्रीन पर। अगर स्ट्रिप ब्लैक कलर की है तो वह ज़ीरो वैल्यू रिप्रेजेंट करेगी। अगर ब्राउन कलर की है तो उसके लिए कोड असाइन है वन, रेड कलर की है उसके लिए कोड असाइन है टू, उसी तरह से ऑरेंज, येलो और ग्रीन के लिए कोड असाइन है three, four and five, blue के लिए सिक्स, वायलेट के लिए सेवन, ग्रे के लिए एट और वाइट के लिए नाइन। बच्चों, मैंने आपको बताया था जो आखिरी स्ट्रिप है वो हमें कंडक्टर के टॉलरेंस को रिप्रेजेंट करती है। अब टॉलरेंस मतलब कि कितना वेरिएशन रेजिस्टेंस की वैल्यू में अलग-अलग टेम्परेचर्स में आएगा। तो गोल्ड के केस में 5% टॉलरेंस होता है, सिल्वर के केस में 10% टॉलरेंस होता है और अगर कोई कलर नहीं है तो हम 20% का टॉलरेंस लेते हैं। अभी आपको कुछ-कुछ आइडिया लग रहा होगा कि हाँ, इन्हीं कलर्स के माध्यम से हम एक न्यूमेरिकल वैल्यू निकालते हैं और वही न्यूमेरिकल वैल्यू हमारे रजिस्टर की रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें देता है। आगे एक क्वेश्चन के माध्यम से हम इसे समझने का प्रयास करते हैं। तो हम वही एग्जाम्पल उठाते हैं जो कि हमने टेबल के पहले लिया था। यहाँ पर सबसे पहला कलर है ऑरेंज। तो बच्चों, टेबल याद करिए और बताइए ऑरेंज के लिए मुझे क्या कोड मिला था। चूँकि टेबल मैंने आपकी स्क्रीन पर ही बना दी है, आप यहाँ से देखकर मुझे बता सकते हैं। ऑरेंज के लिए वैल्यू आएगी थ्री, तो हमारी फर्स्ट डिजिट थ्री हो गई। सेकेंड कलर है ब्राउन, ब्राउन का कलर कोड है वन, तो हमारी सेकेंड डिजिट हो गई वन। और हमारा थर्ड कलर है रेड, तो रेड के लिए वैल्यू है टू। तो बच्चों, ये जो टू वैल्यू है ये हमारे टेन के पावर में चली जाएगी, एक्सपोनेंट के फॉर्म में चली जाएगी और जो वैल्यू मिलेगी वो हमारे रेजिस्टेंस की मल्टीप्लायर होगी। यानी कि थर्ड कलर में कोई भी, थर्ड प्लेस में कोई भी कलर हो, चाहे वो ग्रीन हो, वायलेट हो या रेड हो। Let us suppose कि वो कलर ग्रीन है, तो ग्रीन के लिए कोड असाइन है फाइव, तो हम फाइव को उठा के टेन के ऊपर डाल देंगे तो हमारा मल्टीप्लायर निकल के आएगा टेन की पावर फाइव। इस तरह से बच्चों हम न्यूमेरिकल वैल्यू निकालते हैं। अब आखिरी स्ट्रिप हमारी गोल्ड की है, यानी कि हमें टॉलरेंस फाइव परसेंट का लेना होगा।
ये सारी वैल्यूज़ का हम इस्तेमाल करें तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ग्रीन कलर से मैंने वैल्यू निकाली है। पहला डिजिट थ्री, दूसरा डिजिट वन, तो हमारी वैल्यू हो गई थर्टी वन। तीसरे कलर स्ट्रिप से हमें मल्टीप्लायर मिला। रेड कलर के लिए वैल्यू थी टू, तो टू को हमने टेन के एक्सपोनेंट में डाल दिया, ये हमारा मल्टीप्लायर हो गया। और आखिरी स्ट्रिप थी गोल्ड की, जो कि हमें फाइव परसेंट टॉलरेंस ऑफर करती है। तो प्लस माइनस फाइव परसेंट का वेरिएशन लेते हुए हमने रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाली thirty one hundred plus minus five percent. बच्चों, इसी तरह से आप अलग-अलग कलर कोडिंग के लिए डिफरेंट Resistors के लिए रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो फाइनली आंसर आया बच्चों 3.1 किलो ओम।